वीडियो देखते हुए ब्रेक आए, मज़ा नहीं आता को कुल 736 टेस्ट किये गए थे, इसमें से 25 पीसदी लोग यानि की 186 मामले कोरोना पॉजिटिव निकले हैं बड़ी बात ये है कि इनमें से एक भी मरीज में कोरोना के लक्षन नहीं पाए गए सीम केजरिवाल के मताबिक इनमें से एक शक्स दिल्ली के सरकारी फूट सेंटर में काम कर रहा था इसके सबबर्क में आए सभी लोगों की जांच की तयारी अब है केजरिवाल के मताबिक अगर मामले से ही बढ़े तो मरीजों को समालने के लिए अस्पताल, आईसीओ और वेंटिलेटर कम पड़ जाएंगे इसलिए किसी भी तरह की धील नहीं दे सकते क्या आए कोरोना विदेशों से अपने देश में तो था नहीं जितने विदेशों से लोग आए सबसे ज़्यादा लोग दिल्ली में आएं तो सबसे ज़्यादा मार दिल्ली को बरदाश्ट करनी पड़ी मरकस के अंदर जो इंसिडेंट हुआ उसका भी सबसे ज़्यादा मार दिल्ली को बरदाश्ट करनी पड़ी हम भी ढिलाई देना चाहते हैं लेकिन ढिलाई देना बड़ा असान है और ढिलाई दे दी और सिती बहुत खराब हो गई और उसके बाद अगर I.C.U कम पड़ गए और अस्पताल के बेड कम पड़ गए और वेंटिलेटर कम पड़ गए और अक्सीजन कम पड़ गई और पता कल हमारे पास 736 केसेज के टेस्ट की रिपोर्ट आई, उन 736 में से 186 करोना के मरीज निकले, यानि कि 25 परसेंट लोग करोना के मरीज निकले, 186 तो काफी ज्यादा है ये 186 के 186 सभी एसिम्टोमेटिक हैं, इनमें किसी में भी सिम्टम्स नहीं है, किसी को बखार नहीं है, किसी को खासी नहीं है, किसी को सांस की शिकायत भी थी, उनको पता ही नहीं था कि उनको करोना है और अरविंद केजिवाल ने एक और खास बात कही वो ये कि दिल्ली में नए मामले उन्ही जगों से सामने आ रहे हैं जहां लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं केजिवाल ने जहांगीरपुरी के मामले का उधारन दिया जहां एक गली के 26 लोग पॉजिटिव निकले हैं ये सभी लोग आपस में रिष्टदार हैं और अलग-अलग मकान होने के बावजूद ये लोग मिल जुल कर रह रहे थे जहांगीरपुरी की एक गली उसके अंदर एक ही परिवार के कई सारे घर थे चाचे मामे ताय ताय ये सब उनमें एक ही परिवार के 26 केस पॉजिटिव निकले क्योंकि वो माने ही नहीं कंटेन्मेंट जोन होने के बावजूद वो एक दूसरे के घरों में जाते रहे तो जहां जहां कंटेन्मेंट जोन में लोगों ने बात मानी हैं वहां एक भी नई केस नहीं मिले और जहां लोगों ने बात नहीं मानी वहां पे कुछ कंटेन्मेंट जोन में कई नई केस नि बुलेट